तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा आपके सामने, हिंद चीन किसका उपनिवेश था? तो जो हिंद चीन था वो किसका उपनिवेश था आप लोग कमेंट्स करके बता सकते हैं। तो फर्स्ट मेरा ऑप्शन है इंग्लैंड, सेकंड नंबर ऑप्शन है इटली और थर्ड नंबर ऑप्शन है फ्रांस और डी नंबर ऑप्शन है थाईलैंड। तो इसका जो सटीक आंसर है वो है हमारा हिंद चीन जो था वो हमारा फ्रांस का गुलाम था। ऑप्शन नंबर सी मेरा सटीक आंसर है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा अंकोर वाट का मंदिर किसने बनवाया? देखिए अंकोर वाट का जो मंदिर था वो किस, उसका निर्माण किसने करवाया था? नरोत्तम सिहानुक या राज सूर्यवर्मा द्वितीय या सूर्यवर्मा के पुत्र या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सटीक आंसर है वो है हमारा राज सूर्यवर्मा द्वितीय। ये मेरा सटीक आंसर है, अंकोर वाट का मंदिर का निर्माण। ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये अक्सर एग्जाम में आता है और अब तो पैटर्न बदल चुका है, तो वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का तो बलबला है आजकल। तो देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, राज सूर्यवर्मा द्वितीय किस वंश का शासक था? राज सूर्यवर्मा द्वितीय किस वंश का शासक था? तो जो राज सूर्यवर्मा द्वितीय था वो हमारा कंबोज वंश का शासक था, कंबोज वंश का शासक था। वास्को डी गामा भारत कब पहुंचा? फोर नंबर मेरा क्वेश्चन है, पंद्रह सौ अंठानवे या चौदह सौ अंठानवे या सोलह सौ छियानवे या चौदह सौ छियानवे। तो देखिए जो वास्को डी गामा है वो हमारा भारत चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में पहुंचता है, इस बात को आप लोग याद रखिएगा। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा the history of the history of the loss of Vietnam नामक पुस्तक किसने लिखा था? इसको हिंदी में लिखा गया है लेकिन मैंने इंग्लिश में लिखा है। The history of the loss of Vietnam नामक पुस्तक किसने लिखा था? तो ये जो बुक है वो हमारा फान बोई चाउ ने लिखे थे, फान बोई चाउ ने। ये बात आप लोगों को पता होना चाहिए। The history of the loss of Vietnam नामक पुस्तक हमारे फान बोई चाउ ने लिखे थे। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है छः नंबर वो है हमारा, मार्च उन्नीस सौ छियालीस में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए मार्च उन्नीस सौ छियालीस में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच एक समझौता होता है जिसे हम लोग हनोई समझौता के नाम से जानते हैं, हनोई समझौता। तो चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन की ओर जाते हैं। तो देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और आठ नंबर भी क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो देखिए सेवन नंबर मेरा क्वेश्चन है, किस प्रसिद्ध दार्शनिक ने एक अदालत लगाकर अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी करार दिया? तो देखिए इसका जो सटीक आंसर है ऑप्शन मेरा रसेल है, सेकंड में हो ची मिन्ह है, सी में नरोत्तम सिहानुक और डी में रूसो है। आप लोग सटीक आंसर कमेंट्स कीजिए। तो इसमें हम आप लोगों को बता दें सटीक आंसर रसेल है। रसेल जो थे वही प्रसिद्ध दार्शनिक ने अदालत लगाकर अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी करार दिया, क्योंकि वियतनाम युद्ध जो हुआ था उसके लिए अमेरिका को दोषी करार रसेल ने ही कराया था। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आठ नंबर, हिंद चीन क्षेत्र में अंतिम युद्ध समाप्ति के समय अमेरिकी राष्ट्रपति कौन थे?
तो हिंद चीन में जो अंतिम में राष्ट्रपति थे वो हमारा राष्ट्रपति निक्सन थे। इस बात को आप लोग याद रखिएगा, ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है आपके एग्जाम्स में। तो हम साथ साथ आप लोग को ये भी बताएंगे कि कौन सा क्वेश्चन कितना महत्वपूर्ण है, इसलिए आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर बने। और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। देखिए नौ नंबर क्वेश्चन है, हुआ हुआ आंदोलन किस प्रकृति का था? तो ये क्वेश्चन काफ़ी ओपी है क्योंकि ये क्वेश्चन आया है एग्जाम्स में, आपके प्रीवियस में आ चुका है। हुआ हुआ आंदोलन किस प्रकृति का था? तो हुआ हुआ आंदोलन का ऑप्शन ए है क्रांतिकारी, सी बी है धार्मिक और सी है साम्राज्यवादी और उसका समर्थक और डी है क्रांतिकारी धार्मिक। तो इसका जो सटीक आंसर है ऑप्शन नंबर डी है क्रांतिकारी धार्मिक। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा कंबोडिया का राजधानी कहाँ है? तो कंबोडिया का राजधानी कहाँ है? वियतनाम या लाओस या थाईलैंड या नोमपेना? तो इसका जो सटीक आंसर है वो है हमारा नोमपेना। कंबोडिया का राजधानी जो है वो हमारा नोमपेना है। देखिए सारा क्वेश्चंस मेरे द्वारा टाइप किया गया है, इसीलिए सारे क्वेश्चंस काफ़ी महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए है। हिंद चीन क्षेत्र में कौन से देश आते हैं? तो आप लोग बोलिएगा कि ये क्वेश्चन तो हूबहू एनसीईआरटी के। हाँ, एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चंस को मैंने कवर किया है। आप लोगों को आज हम लोग 50 के लगभग में वस्तुनिष्ठ प्रश्नों पे डिस्कस करेंगे। और हाँ, इतिहास के थर्ड नंबर चैप्टर से कोई भी ऐसा वस्तुनिष्ठ प्रश्न नहीं होगा जो आप लोगों से छूटेगा, क्योंकि इस वीडियो में हम सारे क्वेश्चंस पे डिस्कस करेंगे। हिंद चीन क्षेत्र में कौन से देश आते हैं, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है। तो ये सब आप लोग थोड़ा सा भी बुक पढ़े होंगे तो पता होगा, कंबोडिया, वियतनाम, लाओस हिंद चीन क्षेत्र में आते हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑप्शन पे हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं क्योंकि आप लोगों का समय वेस्ट होगा और ऐसे ही आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखना पसंद नहीं करेंगे। पता नहीं क्यों सब लोग बोरिंग हो जाते हैं। वही कॉमेडी का वीडियो हो तो तो शुरू से अंत तक देखते हैं लोग। तो देखिए बारह नंबर क्वेश्चन है, अंकोर वाट का मंदिर कहाँ स्थित है? तो हम आप लोगों को बताए थे कि अंकोर वाट का मंदिर का निर्माण किसने कराया था और अंकोर वाट का मंदिर का निर्माण जिसने करवाया था वो किस वंश के शासक थे। तो अब इस क्वेश्चन पे बात करेंगे कि अंकोर वाट का मंदिर जो है वो कहाँ स्थित है। तो अंकोर वाट का मंदिर वियतनाम में है या थाईलैंड में है या कंबोडिया में है या लाओस में है। तो फाइनली जो इसका सटीक आंसर है वो है हमारा ऑप्शन नंबर सी इज सटीक आंसर। और हाँ, इसके पहले मैंने इतिहास के सेकंड चैप्टर तक सारे वीडियो अपलोड है, आपने अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो को आप लोग देख सकते हैं, लिंक आप लोगों को मिल जाएगा प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन में। हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? तो हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी हमारे पुर्तगाली थे, फ्रांसीसी नहीं थे और इंग्लैंड भी नहीं थे और डच भी नहीं था। पुर्तगाली व्यापारी ही सबसे पहले हिंद चीन पहुंचे थे। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा, हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे। तो जो हिंद चीन में फ्रांसीसी रहते थे उसे हम लोग क्या कहते थे? तो आप लोगों को जानकर हैरानी होगी, जो हिंद चीन में फ्रांसीसी बसते थे उन्हें हम लोग कालोन कहते थे, कोलोन। इस बात को आप लोग याद रखिए, ये बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये।
तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर आपके सामने है। नरोत्तम सिनानुक कहाँ के शासक थे? वियतनाम या लाओस या थाईलैंड या कंबोडिया? तो नरोत्तम सिनानुक जो थे वो हमारा कंबोडिया के शासक थे। ऑप्शन नंबर डी मेरा सटीक आंसर है। और आगे हम लोग दूसरे पैटर्न पे बढ़ेंगे। इससे पहले आप लोग को हम बता दें कि आपने अभी तक मेरे चैनल को नहीं देखा था, यानी कि आप लोग मेरे चैनल के फर्स्ट वीडियो देख रहे हैं, तो आप लोग से निवेदन है कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हैं और साथ ही साथ वहाँ पे आप लोगों को गेट बेल आइकन का निशान दिखाई देगा, उसको टिप कर आप लोग ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर सकते हैं। इस करने के बाद आप लोग मेरे एक फैमिली का हिस्सा बन जाएंगे, चैनल फैमिली के हिस्सा बन जाएंगे। तो देखिए जो अगला क्वेश्चन है, देखिए ओह इक्कीस नंबर, देखिए इसके पहले मैंने क्वेश्चंस को मिस्टेक किया है, उस पेज को लाते हैं। हाँ आ गया। देखिए सोलह नंबर क्वेश्चंस काफ़ी महत्वपूर्ण, यहाँ पे जो है सारे क्वेश्चंस महत्वपूर्ण है। फ्रांसीसी ने चीन को पर कब्जा अधिकार किया। देखिए फ्रांसीसी ने कोची चीन पर कब अधिकार किया? तो अठारह सौ बासठ ईस्वी में। और देखिए उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में वियतनाम का चावल निर्यात में कौन सा स्थान था? तो तीसरा। देखिए वियतनाम में चावल का खेती इतना हुआ था कि उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में पूरा विश्व में वियतनाम का तीसरा स्थान था चावल निर्यात करने में। और देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन है, हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहलाते थे कोलोनी, इस पे मैंने डिस्कस किया था। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, दुई तान होई नामक क्रांतिकारी दल का स्थापना किसने किया? फान बोई चाउ ने। और बीस मेरा है हो ची मिन्ह का वास्तविक नाम क्या था? न्यूगन आई, न्यूगन आई कोक। इस बात को आप लोग याद रखिएगा। फिर आप लोग पूछिएगा कि सर चार ऑप्शन को हटा क्यों दिए? तो देखिए चार ऑप्शन को मैंने इसलिए हटाया, वो फिर से भाग गया। चार ऑप्शन को मैंने इसलिए हटाया क्योंकि चार ऑप्शन को हम लेंगे तो आप लोगों के साथ लगेगा कि बोरिंग लगेगा, और यहाँ पे आप लोग आंसर सिर्फ जानिए, वहाँ पे चार क्या दस ऑप्शन भी रहेगा तो आप लोग सटीक कर दीजिएगा। तो इसीलिए हम आप लोगों को सिर्फ आंसर बताएंगे जो कि कम समय में। हो ची मिन्ह का अर्थ होता है, तो हो ची मिन्ह का अर्थ हमारा पथ प्रदर्शक होता है। ईस्वी में उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में वियतनाम क्रांतिकारी दल की स्थापना किसने किया था? हो ची मिन्ह ने। वियतनाम कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब और किसने किया था? उन्नीस सौ तीस ईस्वी में हो ची मिन्ह। उसके बाद से अन्नामी दल की स्थापना किसने किया था? जोनगुएन आई। उसके बाद से है हो ची मिन्ह कार्यकर्ता क्या कहलाते थे? तो हो ची मिन्ह जो कार्यकर्ता थे वो हमारे वियतकांग कहलाते थे। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा छब्बीस नंबर, वियतनाम में लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना कब हुई? वियतनाम में लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना कब हुई? तो वियतनाम में लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना हमारा दो सितंबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में होता है।
और बाओदाई कहाँ का शासक था? तो बाओदाई जो था वो हमारा अन्नाम का शासक था। उसके बाद से हनोई समझौता कब और किन के बीच हुआ था? तो हनोई समझौता जो हमारा 6 मार्च 1946 को फ्रांस और वियतनाम के बीच हुआ था। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस समझौता के तहत वियतनाम को दो भागों में बांटा गया? तो देखिए जिनेवा समझौता के बाद वियतनाम को पूरे दो भागों में बांट दिया जाता है। और तीस नंबर क्वेश्चन है, हुआ हुआ आंदोलन कब शुरू हुआ? हुआ हुआ नहीं, हुआ हुआ आंदोलन है जो कि मुझसे मिस टाइपिंग हुआ है, हुआ हुआ आंदोलन, हुआ हुआ आंदोलन, आप लोग इस बात को याद रखिएगा। उन्नीस सौ उनचालीस में शुरू होता है हुआ हुआ आंदोलन। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा इकतीस नंबर आप लोगों के सामने है, हुआ हुआ आंदोलन का नेता कौन थे? तो देखिए उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में जो हुआ हुआ आंदोलन स्टार्ट होता है उसका जो नेता थे वो हमारा हुइना फूसो थे। ये कुछ रॉन्ग लिखा है शायद, हुइना फूसो इस तरह से आप लोगों को बुक में देखने को मिलेगा, हुइना फूसो। तो देखिए हुआ हुआ आंदोलन के नेता हमारे हुइना फूसो थे। अब पाथिल लाओ किसे कहा जाता है? तो देखिए पाथेट लाओ जो है वो हम लोग सुफम बोंग को कहते थे। सुफम बोंग की पार्टी का नाम क्या था? तो सुफम बोंग की पार्टी का नाम न्यू लियो हक्सत था। कंबोडिया कब स्वतंत्र हुआ? तो देखिए कंबोडिया जो है वो हमारा उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में स्वतंत्र होता है। और अब आप लोगों को हम ये भी बताएंगे कि वियतनाम कब स्वतंत्र हुआ, तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। हो ची मिन्ह के सेना का नाम क्या था? तो वियतमिना या वियतकांग हो ची मिन्ह के सेना का नाम था। और हो ची मिन्ह का अर्थ जो होता है वो हमारा पथ प्रदर्शक होता है और वास्तविक नाम निगोनाई कोक था। तो जो अगला क्वेश्चन है वो है जनरल लोन नोल। इसको थोड़ा सा आप लोग ध्यान से पढ़िएगा, नहीं तो थोड़ा सा जेब चटपटाया तो आप लोग से क्या निकलेगा क्या नहीं मुझे नहीं पता। जनरल लोन नोल हमसे भी कुछ अजीब सा निकल रहा है, कहाँ का शासक था? तो वो हमारा जनरल लोन नोल कंबोडिया का शासक कब बनता है? तो देखिए जनरल नोल नोल जो है वो हमारा आठ अठारह मार्च उन्नीस सौ सत्रह सत्तर को कंबोडिया का शासक बनता है। उसी के बाद जकार्ता में सम्मेलन एक बुलाया जाता है, जकार्ता सम्मेलन 1970 ईस्वी को 16 मई को बुलाया जाता है। इस बात को भी आप लोग याद रखिएगा, ये भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव है। नरोत्तम सिहानुक के सेना का नाम क्या था? तो नरोत्तम सिहानुक का जो सेना था वो हमारा लाल खुमेरी सेना था। कंबोडिया का गृह युद्ध कब समाप्त हुआ? देखिए कंबोडिया जो है वो हमारा उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में स्वतंत्र हो जाता है, लेकिन फिर भी गृह युद्ध चालू होता है जो कि पूर्ण रूप से उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी को समाप्त होता है। उसके बाद नरोत्तम सिहानुक जो था वो हमारा राजनीति से भी उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में जो है वो हमारा राजनीति से संन्यास ले लेता है। अगर किसी को पता है कि नरोत्तम सिहानुक की मृत्यु कब होती है तो वो लोग कमेंट करके बता सकते हैं, अन्यथा मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो देखिए अगला को वीडियो जो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसमें देखिए कंबोडिया का नया नाम क्या रखा गया? तो कंबोडिया का नया नाम हम लोग कंपूचिया रखे। कंबोडिया का नया नाम कंपूचिया रखा गया स्वतंत्र होने के बाद। उसके बाद से अगला क्वेश्चन है, हो ची मिन्ह की मृत्यु कब हुई? तो हो ची मिन्ह की जो है वो हमारा उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में मृत्यु हो जाती है। और वियतनाम का एकीकरण कब पूरा हुआ? तो वियतनाम का पूर्ण एकीकरण उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में पूरा हुआ। और हाँ, आप लोगों को बता दें कि आप लोग मेरे चैनल पे पहले हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके लाइक कर सकते हैं। और हाँ, आप लोग अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि मेरा भी हेल्प हो सके। आप लोग अपना बहुमूल्य योगदान दे सकते हैं आप इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करके और एक बढ़िया सा कमेंट कर सकते हैं। और हाँ, और आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हैं, उसमें के बाद कमेंट्स कर सकते हैं। कमेंट करने के बाद आप लोगों का अगर कमेंट्स चॉइस होता है, जो लोग वीडियो शुरू से अंत तक देखे होंगे उनका कमेंट चूज होगा। और जिसका हम कमेंट्स पिकर से पिक करेंगे तो रैंडम कमेंट पिकर में ये होता है जो लोग शुरू से अंत तक वीडियो को देखते हैं उनका नाम वो पिक करता है, क्योंकि जो लोग ज़्यादा इस मतलब चैनल से जुड़े रहेंगे उन्हीं का नाम वो पिक करता है, हंड्रेड परसेंट वारंटी के साथ वही पिक करता है। तो उसके लिए आप लोगों को करना क्या होगा, वीडियो को लाइक कर देना होगा, चैनल पे एक अच्छा सा कॉमेंट कर देना होगा, उसके बाद से चैनल को आपको तो सब्सक्राइब करना होगा।